हाय फ्रेंड्स, आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल prima classes में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग previous year question paper को सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता होगा, 29 जनवरी 2023 को जो ctet का एग्जाम हुआ था उसमें जितने भी मैथ के सारे क्वेश्चन आए थे उसको हम लोग आज की इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग क्लास के अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आपका जो ctet का एग्जाम होने वाला है उसके दृष्टि से यह क्लास अति महत्वपूर्ण होने वाला है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आप लोग का आज का पहला प्रश्न क्या है। तो फ्रेंड्स, आप लोग का आज का पहला प्रश्न है, रीचा ने सोलह बज के पैंतालीस मिनट पर अपनी यात्रा शुरू की और तेईस बज के दस मिनट पर अपनी यात्रा को समाप्त की। तो यात्रा पूरी करने में उसके द्वारा लिया गया समय कितना था, यही पूछा आप लोग के क्वेश्चन में। तो चलिए देखिए, सोलह बज के पैंतालीस मिनट पे उसने अपनी यात्रा शुरू करती है और उसका यात्रा कब समाप्त होता है, तेईस बज के दस मिनट पे। अच्छा, एक चीज़ देखिए, तेईस बज के दस मिनट के पहले बाईस बज के पैंतालीस मिनट भी हुआ होगा। तो ठीक है, अब सोलह बज के पैंतालीस मिनट से बाईस बज के पैंतालीस मिनट के बीच में कितना समय हुआ इसका, चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए, सोलह बज के पैंतालीस के बाद आप लोग का बजा होगा सत्रह, फिर उसके बाद बजा होगा अट्ठारह पैंतालीस, फिर उन्नीस पैंतालीस, बीस पैंतालीस और इक्कीस पैंतालीस और एक यह बाईस पैंतालीस है ही। तो कितना घंटा हो गया आप लोग का, एक दो तीन चार पाँच और छः घंटा, छः घंटा और कितना मिनट, ये देखिए पैंतालीस मिनट में अगर हम लोग पंद्रह मिनट ऐड कर देंगे तो यह कितना बच जाएगा, यह बच जाएगा आप लोग का तेईस, पंद्रह जोड़ेंगे तो साठ, मतलब तेईस बच जाएगा। तो पंद्रह मिनट ये और दस मिनट ये, कितना मिनट हो गया आप लोग का, पच्चीस मिनट। तो रीचा को कितना समय लगेगा, छः घंटे पच्चीस मिनट। तो आप लोग का जो फोर्थ ऑप्शन है यह सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग का अगला प्रश्न क्या है, अगली संख्या कौन सी है। तो आप लोग को पहले यहाँ पे देखना होगा कौन सा पैटर्न यहाँ पे चल रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए एट सेवन सिक्स, मतलब इसके बाद फाइव आएगा और जो संख्या है उसका स्क्वायर, मतलब एट, ये देखिए एट का स्क्वायर है और यह सेवन का स्क्वायर है और यह किसका स्क्वायर है, ये आप लोग का सिक्स का स्क्वायर है। तो मतलब फाइव और किसका स्क्वायर, पच्चीस का स्क्वायर, इसका स्क्वायर पच्चीस। अब यह संख्या क्या आएगा, इसका जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ पच्चीस। मतलब आप लोग का यहाँ पे संख्या क्या आना चाहिए, एक सौ पच्चीस आना चाहिए, जो कि आप लोग का ऑप्शन थर्ड जो है यह सही हो जाएगा।
क्या हो जाएगा, फाइव इंटू फाइव स्क्वायर, यही होगा आप लोग का अगला पैटर्न। तो आप लोग का यह थर्ड ऑप्शन जो है यह सही हो जाएगा। फ्रेंड्स आप लोग का अगला प्रश्न है, एक सही घड़ी की मिनट की सुई 45 मिनट में निम्नलिखित में से कितने अंश का कोण अनुरेखित करेगी। अच्छा फ्रेंड्स यह देखिए आप लोग का यह जो एक घड़ी हो गया मान लीजिए, तो यह कितना डिग्री का होता है, यह 360 डिग्री का होता है और यहाँ पे मिनट दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, 360 डिग्री में कितना 60 मिनट से भाग देंगे और कितना मिनट का था, 45 मिनट यहाँ पे कर देंगे। अब देखिए इसको जब हम लोग इससे काटेंगे तो सिक्स बार में और सिक्स इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, छः पंजे तीस, आप लोग का हासिल आया थ्री और छः चौका चौबीस तीन सत्ताईस, मतलब दो सौ सत्तर डिग्री का होना चाहिए, जो कि आप लोग का ऑप्शन जो फोर्थ है यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नौ सही तीन बट्टे चार प्लस तीन सही एक बट्टे दो में कितने चौथाई हैं। देखिए एक चौथाई, चौथाई मतलब क्या होता है, वन बाई फोर होता है। अब देखिए इसको हम लोग, इसको जब हम लोग भिन्न में करेंगे कन्वर्ट कितना हो जाएगा, नौ चौके छत्तीस तीन उनतालीस, मतलब उनतालीस बट्टे फोर प्लस तीन दूना छः एक सात, सात बट्टे टू। अब इसका हम लोग क्या करें, इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेंगे तो कितनी बार होगा फोर, तो फोर इन वन जा फोर, यहाँ पे क्या हो जाएगा थर्टी नाइन प्लस टू का इसमें भाग देंगे दो बार और दो का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे सेवन में तो कितना हो जाएगा चौदह। अब इसको हम लोग ऐड करेंगे कितना आ जाएगा नौ चार तेरह, आप लोग का हासिल आया एक, तीन एक चार एक पाँच, मतलब तिरपन बट्टे चार में कितने एक चौथाई होंगे। देखिए फिफ्टी थ्री बट्टे फोर में कितने वन बाई फोर हैं, इस फोर से इस फोर को हम लोग काट देंगे तो आप लोग का कितना बचेगा फिफ्टी थ्री बचेगा, मतलब कितने कितने चौथाई हैं वह फिफ्टी थ्री हैं, तो आप लोग का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तैंतीस हज़ार एक सौ दस प्राप्त करने के लिए आठ हज़ार छः सौ अड़सठ, छः हज़ार आठ सौ अट्ठासी, आठ हज़ार आठ सौ अड़सठ के योगफल में कितना जोड़ा जाना चाहिए। चलिए देखिए आप लोग का कितना दिया तैंतीस हज़ार एक सौ दस में आठ हज़ार छः सौ अड़सठ प्लस छः हज़ार आठ सौ अट्ठासी प्लस आठ हज़ार आठ सौ अड़सठ में क्या जोड़ा जाना चाहिए। मान लीजिए हम लोग मान लेते हैं कि x जोड़ा जाता है, तो आप लोग का कितना हो जाएगा तैंतीस हज़ार एक सौ दस बराबर। अब इस तीनों को हम लोग जोड़ेंगे तो कितना आएगा, अगर इन तीनों को हम लोग जोड़ देंगे तो आप लोग का आएगा चौबीस हज़ार चार सौ चौबीस प्लस एक्स। अब इसको हम लोग इधर ला के अगर माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा आप लोग का x बराबर तीस हज़ार एक सौ दस माइनस चौबीस हज़ार चार सौ चौबीस, तो x बराबर क्या हो जाएगा आप लोग का आठ हज़ार छः सौ छियासी। तो किस ऑप्शन में है आप लोग का, आप लोग का यह थर्ड ऑप्शन में है। मतलब कि इतना अगर जोड़ दिया जाता इसमें तो इसके बराबर हो जाता। तो फ्रेंड्स आप लोग का अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा असत्य है। देखिए दूसरा ऑप्शन आप लोग यहाँ पे देखिए क्या दिया है, सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्या होती है। मतलब जितनी भी अभाज्य संख्या होती है वह क्या विषम संख्या होती है। यह फ्रेंड क्या है, यह ऑप्शन आप लोग का असत्य है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि ऐसी अभाज्य संख्या भी है जो सम संख्या हो, जैसे सबसे सबसे छोटी सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या क्या होता है, दो होता है। तो यहाँ पे क्या बोला है, सभी विषम संख्या होती नहीं, यह तो सत्य है। पूछा क्या था आप लोग से, असत्य कौन सा है, तो यही वाला आप लोग का ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बारह मिलियन को भारतीय संख्या पद्धति में किस प्रकार लिखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स आप लोग जानते होंगे भारतीय पद्धति, मान लीजिए भारतीय पद्धति पद्धति में एक मिलियन, एक मिलियन जो होता है वह किसके बराबर होता है आप लोग का, एक मिलियन दस लाख के बराबर। और यहाँ पे क्या दिया है, बारह मिलियन, तो हम लोग क्या करें, बारह इंटू दस करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस लाख हो जाएगा आप लोग का। और एक सौ बीस लाख को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक करोड़, एक करोड़ बीस लाख। तो आप लोग का किस ऑप्शन में एक करोड़ बीस लाख, आप लोग का पहला ऑप्शन है एक करोड़ बीस लाख, तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक बोतल के एक बट्टे तीन भाग में दूध है, इस बोतल की पूरी तरह भरने के लिए 500 मिलीलीटर दूध के एक और पैकेट की आवश्यकता है, तो बोतल की कुल क्षमता कितनी है। तो फ्रेंड देखिए बोतल की एक तिहाई तो भरी हुई है और एक भाग भरा हुआ है और दो भाग, मतलब कि देखिए यहाँ पे एक भाग भरा हुआ है और दूसरा भाग खाली है, और मतलब कि आप लोग का दो भाग जो है वह क्या है, खाली है, खाली है। यहाँ अब यहाँ पे देखिए दो भाग क्या है, खाली है, तो दो भाग, दो भाग बराबर क्या हो जाएगा आप लोग का 500 एम एल, और एक भाग बराबर क्या हो जाएगा आप लोग का दो सौ पचास एम एल। अब पोला क्या है आप लोग का एक बट्टे तीन भाग, तो आप लोग का क्या होगा तीसरा भाग जो होगा वह क्या होगा आप लोग का थ्री इंटू दो सौ पचास एम एल। इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आप लोग का सात सौ पचास एम एल। तो फ्रेंड्स कुल क्षमता कितना है उसका सात सौ पचास एम एल। तो आप लोग का ऑप्शन जो सेकेंड है यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित अक्षरों में से किसमें कोई रैखिक सममिति नहीं है? तो फ्रेंड रैखिक सममिति होता क्या है, देखिए जैसे मान लीजिए यह बी है पहला ऑप्शन, इसमें रैखिक सममिति एक है, देखिए ये देखिए एक है, और ये देखिए एक्स है, एक्स में कितनी रैखिक सममिति है देखिए एक तो ये हो गया रैखिक सममिति और एक क्या है, एक देखिए ये है, मतलब एक्स में दो रैखिक सममिति है, बी में एक रैखिक सममिति है। यस में फ्रेंड कोई रैखिक, मान लीजिए इसको हम लोग ऐसे करेंगे, इसको जब इधर ले जाएंगे तो यह इधर मुड़ जाएगा, मतलब यह रैखिक सममिति नहीं है। और टी में देखिए, टी में देखिए एक रैखिक सममिति है, ये देखिए, ये देखिए एक है, इसको ऐसे करेंगे तो, तो बोला कि कौन सी नहीं है, देखिए नहीं पूछा है तो आप लोग का ऑप्शन जो थर्ड है यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक बहुभुज को समबहुभुज कहा जाता है जब उसकी सभी भुजाएं बराबर हो, सभी कोण बराबर हो, आमने सामने की भुजाएं बराबर हो और सभी भुजाएं और सभी कोण बराबर हो। देखिए समबहुभुज वह बहुभुज होती है जिसकी सभी भुजाएं और सभी कोण बराबर हो। इसका मतलब यह है कि भुजाओं की लंबाई बराबर हो और सभी कोणों का माप भी बराबर हो। जैसे मान लीजिए आप लोग ये देखिए यह त्रिभुज हो गया, तो इसकी देखिए भुजा सब बराबर है और इसका कोण भी देखिए सब बराबर है। यह क्या है, यह एक आप लोग का समबहुभुज है। या तो यह मान लीजिए आप लोग, जैसे मान लीजिए एक ये हो गया, ये देखिए इसका यह बराबर है, यह भी बराबर है, तो यह क्या है, यह एक समचतुर्भुज है क्योंकि सब बराबर है, भुज है। तो बोला है कि कौन सा ऑप्शन आप लोग का सही हो जाए, देखिए इसमें सभी भुजाएं और सभी कोण बराबर होते हैं, तो आप लोग का ऑप्शन जो फोर्थ है यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह के योगफल में से क्या घटाया जाना चाहिए जिससे कि दस हजार प्राप्त हो। चलिए पहले तो आप लोग यह लिख ले, ग्यारह हज़ार, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ आप लोग का हो जाएगा ये। फिर उसके बाद ग्यारह, यहाँ पे हम लोग ग्यारह का अब इसका योगफल क्या हो जाएगा वन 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 टू वन। अब बोला है कि इसमें से क्या घटा देना चाहिए कि वह दस हज़ार प्राप्त हो जाए। मान लीजिए यह आप लोग का है इतना, इसमें क्या घटा दें हम लोग, अगर x को घटा देंगे तो आप लोग का दस हज़ार प्राप्त हो जाएगा। चलिए तो x बराबर क्या हो जाएगा आप लोग का, ये जो दिया हुआ है आप लोग का, इसमें अगर हम लोग दस हज़ार माइनस कर देंगे तो आप लोग का क्या आ जाएगा वन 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 टू, मतलब x बराबर ए, मतलब दो हज़ार एक सौ ग्यारह अगर हम लोग घटा देंगे तो दस हज़ार प्राप्त हो जाएगा, जो कि आप लोग का ऑप्शन जो फोर्थ है यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बाजार में सब्जियों की मूल्य की सूची दिया हुआ है और पूछा है, बोला है कि तपन ने पाँच सौ रुपये का नोट देता है तो उसे कितना धन वापस मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स, आलू कितना लिया है, वह आलू कितना लिया है, एक के जी लिया है, आलू एक के जी। और यहाँ पे देखिए दो के जी का मूल्य अगर साठ रुपये है तो एक के जी का इसमें अगर हम लोग दो से भाग दे देंगे इसमें दो से, तो एक के जी का मूल्य पता हो जाएगा कितना, तीस रुपये। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोग का तीस रुपये। फिर क्या है, प्याज कितना लेता है आप लोग का, प्याज, प्याज लेता है वन बाई टू के जी, मतलब आधा के जी लेता है। प्याज का मूल्य एक के जी का मूल्य पैंतीस रुपया है और आधा करेंगे इसका तो दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा यह सत्रह पॉइंट फाइव रुपये। और उसके बाद क्या है, टमाटर, टमाटर कितना लिया, वह भी आधा के जी लेता है और टमाटर का मूल्य एक के जी का मूल्य चालीस रुपये है तो आधे के जी का मूल्य बीस रुपये हो जाएगा। फिर उसके बाद दो सौ पचास ग्राम गाजर, गाजर दो सौ पचास ग्राम, और यहाँ पे देखिए दो सौ पचास ग्राम गाजर का मूल्य कितना है, पच्चीस रुपये है, यह आप लोग का पच्चीस रुपये हो जाएगा। फिर मिर्च, मिर्च कितना लेता है, सौ ग्राम, और मिर्च का मूल्य क्या है, पचास ग्राम मूल्य का दस रुपये है, सौ ग्राम का मतलब पचास का मूल्य दस है तो यहाँ पे टू का मल्टी कराएंगे और यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा बीस रुपये। और उसके बाद चार नींबू, चार नींबू का मूल्य या दो पीस का मूल्य दस रुपये है तो दो पीस और करेंगे तो मतलब बीस रुपये। और इन सभी को अगर हम लोग ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा आप लोग का एक सौ बत्तीस रुपये पचास पैसे। और वह पाँच सौ का नोट देता है, पाँच सौ में अगर एक सौ बत्तीस पॉइंट फाइव को हम लोग माइनस करेंगे तो कितना आएगा आप लोग का तीन सौ सड़सठ रुपये पचास पैसे वह उसको वापस करेगा, जो कि आप लोग का ऑप्शन सेकेंड सही है।
अगला प्रश्न है, फर्श पर लाल और हरे बिंदु बनाए गए हैं। लाल बिंदु हरे बिंदु से बड़े हैं। श्वेता और कांता फर्श पर रिंग फेंकती हैं। रिंग के अंदर एक लाल बिंदु आने पर पाँच अंक और हरा बिंदु आने पर एक अंक मिलता है। जो अधिक अंक प्राप्त करेगा वह विजेता होगा। श्वेता की रिंग में पाँच लाल बिंदु और सात हरे बिंदु तथा कांता की रिंग में चार लाल बिंदु और बारह हरे बिंदु आए हैं। तो विजेता की पहचान कीजिए और कारण बताइए। तो फ्रेंड्स आप लोग देखिए पहले यहाँ पे क्या हम लोग लिख लेते हैं, श्वेता। श्वेता, श्वेता का रिंग में कितने, पाँच लाल और सात हरे, सात हरे, ठीक। और उसके बाद कांता, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कांता। कांता का कितना था आप लोग का, चार लाल और बारह हरे, ठीक। अब चलिए हम लोग क्या करते हैं, देखिए श्वेता द्वारा प्राप्त अंक कितना है, मतलब कि श्वेता का प्राप्त अंक, अंक क्या है, फाइव इंटू फाइव प्लस कितना है आप लोग का, सेवन इंटू वन। और इसका कितना हो जाएगा आप लोग, इसका अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें कितना आ जाएगा, देखिए पाँच पचे पच्चीस और प्लस सात एक कम सात, इसको हम लोग ऐड करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी टू। अब उसके बाद कांता, ठीक, कांता, कांता के द्वारा प्राप्त अंक, तो उसके द्वारा कितना प्राप्त अंक था, फोर लाल था, मतलब फाइव, फोर इंटू फाइव हो जाएगा प्लस उसके बाद कितना था, बारह हरे, मतलब ट्वेल्व इंटू वन, तो आप लोग का कितना हो जाएगा, पाँच चौक का बीस प्लस बारह एक कम बारह, कितना हो जाएगा, थर्टी टू। अब देखिए इसको भी थर्टी टू प्राप्त होता है, इसको भी थर्टी टू प्राप्त होता है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, श्वेता और कांता के दोनों के अंक जो हैं वह बराबर हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। खेल ड्रा हो गया क्योंकि दोनों के अंक समान अंक प्राप्त किए। देखिए क्योंकि अब देखिए यह भी थर्टी टू प्राप्त करता है, यह भी थर्टी टू प्राप्त करती है, तो क्या हुआ, मैच तो ड्रा हो गया। तो क्या यही वाला आप लोग का ऑप्शन जो फोर्थ है यह सही हो जाएगा, खेल ड्रा हो गया क्योंकि दोनों के अंक समान प्राप्त किए हैं, तो आप लोग का ऑप्शन फोर्थ सही है। अगला प्रश्न, नीचे दी गई तालिका में एक जंगल में प्रत्येक वर्ष खरगोशों की संख्या में होने वाली वृद्धि को दिखाया गया। चलिए देखिए क्या है इसमें। देखिए यहाँ पे पहले साल दस था तो दूसरे साल क्या हुआ, बीस होना चाहिए, लेकिन हुआ क्या, अट्ठारह। फिर अट्ठारह दूना अट्ठारह में दो का मल्टीप्लाई करेंगे ना थर्टी सिक्स आएगा, लेकिन यहाँ पे कितना दिया था आप लोग का थर्टी टू। वैसे ही अगर हम लोग करते जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन में क्या है, यहाँ पे मान लीजिए आप लोग थर्टी टू में जब हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा सिक्सटी फोर, और यहाँ पे दिया कितना था अट्ठावन। तो मतलब पिछले वर्षों की खरगोशों की संख्या के दो गुने से कुछ कम है। देखिए कुछ है कम है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ कम है, तो आप लोग का जो फोर्थ ऑप्शन है यह सही हो जाए। तो फ्रेंड्स आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। अगली वीडियो हम लोग किसी और प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करेंगे। तो जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तब तक के लिए थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।